Hello दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Moral Vishva में। कहीं मुझे ये बीमारी या फिर डिजीज़ ना हो जाए। दोस्तों, इस तरीके का थॉट आता रहना बार बार, अलग अलग तरह की बीमारियों के बारे में बार बार पढ़ते रहना, जानते रहना और शक करते रहना कि कहीं मुझे ये बीमारी ना हो जाए या कहीं मुझे ये इन्फेक्शन ना हो जाए। दोस्तों, ये भी एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है जिसका नाम है OCD. OCD का ही ये एक टाइप है जिसके अंदर की आपको कई सारी बीमारियों के अलग अलग तरह के खतरे महसूस होने लगते हैं। जैसे कि मान लीजिए Rabies का खतरा, Tetanus का खतरा, Cancer का खतरा, कोरोना का खतरा, ऐसे अलग अलग तरह के आपको डर महसूस होने लगते हैं कि कहीं ये बीमारी ना हो जाए। कोई नई बीमारी के बारे में पढ़ लिया या जान लिया तो उसको लेकर चिंता होने लगती है कहीं ये प्रॉब्लम ना हो जाए। अच्छा, इसमें होता क्या है कि मान लीजिए आपने किसी बीमारी के बारे में जाना कि अगर कोई चोट लग गई तो उसमें Tetanus के बैक्टीरिया बैठ गए तो Tetanus हो जाएगा। अब ऐसे में क्या होता है कि मान लीजिए इंसान को कोई घाव लग गया है, तब ऐसे में वो यूट्यूब पर ऐसी वीडियो सर्च करेगा या इंटरनेट पर ऐसे आर्टिकल्स पढ़ता रहेगा, Tetanus किस तरीके से हो जाता है, Tetanus के इंजेक्शन कब और कितने समय तक काम करते हैं या किन किन कंडीशंस पर काम करते हैं, किन किन कंडीशंस पे नहीं करते हैं। ऐसे अलग अलग तरीके की शक पैदा होने लगते हैं इंसान के अंदर। थोड़ा सा शक्की स्वभाव का हो जाता है बीमारियों को लेकर इंसान। ऐसे में इंसान अधिकतर ये भी सोचने लगता है कि मान लीजिए उसको कोई इंजेक्शन लगा लगवाना है तो वो बहुत ज़्यादा ओवर केयरिंग भी हो जाता है कि इंजेक्शन लगवाने से पहले क्या ध्यान रखें, इंजेक्शन लगवाने के बाद क्या ध्यान रखें, या फिर किसी दवाई को खाने से पहले क्या क्या खाना ज़रूरी है, खाने के बाद क्या क्या खाना ज़रूरी है, मतलब ओवर केयरिंग होने लगता है। तो उसको इस तरीके की भी प्रॉब्लम होने लगती है। इंसान बीमारियों को लेकर बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होने लगता है, जबकि इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है या फिर इतना ज़्यादा सेंसिटिव होने की ज़रूरत नहीं होती है। तो दोस्तों, इसमें इंसान बहुत ही ज़्यादा परेशान होने लगता है, बहुत ही ज़्यादा एंजाइटी में चला जाता है। वो हर समय आर्टिकल्स पढ़ता रहता है, यूट्यूब पर वीडियोस देखने लगता है कि कहीं Cancer कैसे होता है या फिर HIV कैसे हो जाता है या फिर Rabies कैसे होता है, इन्हीं सब में उलझा रहता है। अगर उसको किसी बीमारी के बारे में शक होने लगता है तो बहुत ही ज़्यादा पढ़ता है या फिर किसी डॉक्टर से बार बार रिश्योर करता है या अपने फ्रेंड से सबसे पूछता रहता है, रिश्योर करता रहता है। और दोस्तों, इसमें इंसान अपना बहुत ज़्यादा समय बर्बाद कर देता है, अपने काम में फोकस नहीं कर पाता है, बल्कि उसके दिमाग में यही सब चीज़ें चला करती हैं और इंसान बहुत ही ज़्यादा एंजाइटी में चला जाता है। इससे उसके नॉर्मल कामों में भी इफ़ेक्ट पड़ने लगता है। तो दोस्तों, इसमें आपको समझना होगा कि जो इंसान होता है उसके शरीर में ऑलरेडी इम्यून सिस्टम होता है जिसको ईश्वर ने बना कर भेजा है, क्योंकि ईश्वर को पता है कि कई सारे बैक्टीरिया होते हैं, सब होते हैं, कुछ ज़रूरी होते हैं हमारे लिए, कुछ नहीं ज़रूरी होते हैं। हालांकि इन्वायरमेंट के उस इन्वायरमेंट को सही रखने के लिए इन सब की ज़रूरत होती है। तो ईश्वर ने ऑलरेडी हमारे अंदर ऐसी चीज़ें दे रखी हैं ऑलरेडी। जैसे कि मान लीजिए ये अपना पृथ्वी है, पृथ्वी के ऊपर ओजोन लेयर होती है जो कि सूरज की अल्ट्रावायलेट रेज से बचाती है। ठीक हमारे शरीर पे भी, हमारे स्किन पे भी ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें प्रोवाइड होती हैं। हमारे अंदर इम्यून सिस्टम होता है जो कि हमें प्रोटेक्ट करता है। और अब ये भी देखिए ना कि और भी लोग हैं, और भी लोग सब कुछ करते हैं, क्या उनको कोई बीमारी हो जाती है? नहीं होती है। लोग आ, थोड़ी बहुत चोट लग जाती है, खरोच लग जाती है, तो उसमें कुछ लगा लेते हैं ऐसे दवाई वगैरह जो भी। लोग तो ऐसा नहीं करते कि वो जो है आर्टिकल पढ़ रहे हो या बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड होते जा रहे हो किसी भी बीमारी को लेकर। तो आप लोगों से सीखिए, जैसे लोग करते हैं वैसा आप करिए। लोग इतना ज़्यादा बीमारियों के पीछे नहीं परेशान होते हो। और देखिए क्या लोगों को कोई समस्या होती है? नहीं होती है। तो आप इन सब चीज़ों को अपने अगल बगल से इंश्योर करिए, क्योंकि जब आप चीज़ों को इंश्योर करते हैं अपने अगल बगल से तो आपको समझ में आने लगती हैं सारी चीज़ें। दोस्तों यहाँ आपको डरना नहीं है, यहाँ आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि आपको पता है कि आपके अंदर ऑलरेडी इम्यून सिस्टम है। हाँ, अगर किसी भी प्रकार की वैक्सीन्स आती हैं या कुछ आता है, उनको लगवाने को कहा जाता है तो आप लगवा लीजिए नॉर्मली, उस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है कि आ, लगवाने के बाद क्या करें, लगवाने से पहले क्या करें। ज़्यादा किसी भी चीज़ को लेकर ऑब्सेस्ड होने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों अपने आसपास के लोगों को देखिए, ऑब्जर्व करिए कि देखिए वो तो ऐसा कुछ नहीं करते हैं ना, वो लोग ऐसे मतलब बीमारियों पे ध्यान नहीं देते हैं और ऐसे वो बीमारियाँ होती भी नहीं हैं। जब आप लोगों को ऑब्जर्व करेंगे तो आपके जो डाउट्स हैं ऑटोमेटिक रिड्यूस होने लगेंगे, कम होने लगेंगे। फिर धीरे धीरे करके ऑटोमेटिक ये प्रॉब्लम जो है ख़त्म हो जाएगी, पूरी तरीके से वैनिश हो जाएगी। तो दोस्तों आशा करते हैं ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। आ, ये जो बीमारी वाली प्रॉब्लम है, अलग अलग तरीके की बीमारी का जो फियर होता है, इसको कैसे ओवरकम किया जाए ये भी आप अच्छे से समझ गए होंगे। दोस्तों अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है या कुछ भी डाउट है, कुछ भी पूछना है, तो आप बेझिझक हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, हम हर कमेंट का जवाब देते हैं। तो दोस्तों स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, टेंशन तनाव और एंजाइटी को कहिए गेट लॉस्ट। नमस्कार, जय हिंद।